हेलो दोस्तों, वीडियो में आपका स्वागत है और आज हम पहुंच गए हैं श्री morya gosavi ganpati mandir. ये मंदिर स्थित है पुणे के chinchwad में, तो पवना नदी के बाजू में ही ये मंदिर स्थित है। यहाँ पे पूजा का सामान भी मिलता है और इस वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे इस मंदिर के बारे में, तो बने रहिए इस वीडियो में अंत तक। चैनल पर अगर आप नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन ऑन करना ना भूलें ताकि आपको सारे नए वीडियो के अपडेट्स मिल जाएंगे। तो चलिए बढ़ते हैं मंदिर की तरफ और लेते हैं गणपति बाप्पा के दर्शन। श्री morya gosavi ganpati mandir एक बहुत ही ऐतिहासिक जगह है chinchwad पुणे की। यहाँ पे लोग बहुत दूर से दर्शन लेने के लिए आते हैं। ऐसा कहा जाता है कि morya gosavi ganpati बाप्पा के बहुत ही जाने माने भक्त थे। morya gosavi जी मोरगांव मंदिर में बहुत बार गणपति बाप्पा के दर्शन लेने के लिए जाते थे। ऐसा कहा जाता है कि गणपति बाप्पा ने स्वयं उनको कहा कि आपको मोरगांव आने की ज़रूरत नहीं है, वो chinchwad में ही प्रकट हो गए। तो इसीलिए morya gosavi जी ने यहाँ पे chinchwad में मंदिर बनाया। तो इसी मंदिर को कहा जाता है श्री morya gosavi ganpati mandir. तो चलिए आप भी हमारे साथ गणपति बाप्पा के दर्शन लीजिए। तो यहाँ पे श्रीमन महासाधु श्री morya gosavi जी ने संजीवन समाधि ली थी।
यहाँ पे उस समय की जो कहानियाँ हैं उनका उल्लेख किया गया है, तो आप ज़रूर वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हैं जो भी कहानियाँ हैं यहाँ पे दर्शाई गई है।
तो अगर आप पुणे में हैं या फिर पुणे आने वाले हैं तो ज़रूर इस मंदिर में आइए और दर्शन लीजिए गणपति बापा के। आशा करते कि आपने भी हमारे साथ गणपति बापा के दर्शन लिए। तो वीडियो ज़रूर लाइक कीजिए, चैनल पे अगर आप नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशंस ऑन करना ना भूलें ताकि आपको सारे नए वीडियो के अपडेट्स मिल जाएंगे। वीडियो ज़रूर शेयर कीजिए आपके फैमिली और दोस्तों के साथ। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।